तो ब्रेक के बाद आपका स्वागत है पूरी बात में, और हम बात कर रहे हैं रिश्वत कांड में बीजेपी के पूर्व अध्यक्ष बंगारू लक्ष्मण की, जो कि दोषी करार पाए गए हैं। सीबीआई कोर्ट ने उनको दोषी करार दिया और कल यानी कि 28 तारीख को फैसला भी आना है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि बंगारू लक्ष्मण तो एक बानगी समझ लो। अनंत जी, सवाल ये उठता है कि अफसरशाही, आज जो नवयुवक होता है वो चाहता है कि वो उसको सरकारी नौकरी मिल जाए, क्योंकि सरकारी नौकरी की अगर हम बात करें, अफसरशाही की बात करते हैं, तो एक ऐसा डिपार्टमेंट खासतौर से पाने की कोशिश करता है। आप वैसे भी अगर पता लगाएं तो जो उनकी जो तनख्वाह है उससे ज़्यादा उनके पास आमदनी होती रहती है। यानी कि ये तो एक बड़ा भ्रष्टाचार, जो छोटे भ्रष्टाचार है हम ये कह सकते हैं कि सामने आ रहे हैं, लेकिन बड़े भ्रष्टाचार की जो बेस है वो अफसरशाही के अंदर छुपी हुई है।
आप देखिए तो मध्य प्रदेश में जो लोकायुक्त संस्था है वो बहुत अच्छा काम कर रही है।
जी।
और आप ये देखिए कि मध्य प्रदेश की लोकायुक्त संस्था ने, हालांकि बंगलोर की लोकायुक्त संस्था ने, कर्नाटक की लोकायुक्त संस्था ने तो बेचारे चीफ मिनिस्टर की बलि ले ली, लेकिन मध्य प्रदेश की लोकायुक्त संस्था भी एक एक करके लोगों को बेनकाब कर रही है। पहले उन्होंने वो टीनू जोशी और उनके पति को पकड़ा, 300 करोड़ का कुल मामला उनका उजागर किया, दोनों आईएएस अफसर थे।
जी।
उसके बाद तब से आप लगातार देखेंगे इंजीनियर, असिस्टेंट इंजीनियर, हालांकि यहाँ तक कि पिछले दिनों एक पटवारी को पकड़ा था तो उसके कब्जे से भी लाखों करोड़ों रुपए की जायदादों के और सबके निकले, तो उसको हमने लिखा भी था कि करोड़ी पटवारी, करोड़ी चपरासी।
बिल्कुल। जी।
तो ये स्थिति है कि इतना इतना पैसा, इससे पता लगता है कि सरकारी तंत्र में कितनी गुंजाइश है। और इससे इससे दूसरा नेगेटिव मैसेज ये ये भी जाता है कि लोग भी ये देखेंगे कि अच्छा इतना पैसा है इसमें, चलो फिर तो 2 लाख 4 लाख 5 लाख देके रिश्वत देके किसी भी तरह इस नौकरी को कब्जा कर लो।
लेकिन मध्य प्रदेश के आप जी। जी बिल्कुल, मध्य प्रदेश में लेकिन लोकायुक्त के ऊपर सवाल ये भी उठता है कि लोकायुक्त में जो मामला कैलाश विजयवर्गीय जो मंत्रियों के ऊपर चल रहे हैं, वहां पर दो मंत्रियों के ऊपर, हालांकि मुख्यमंत्री के ऊपर भी वहां पर खनन का मामला आया था, उसमें भी जो केस चल रहा है उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हो रही, वो भी एक सवाल है।
देखिए, कार्रवाई करना लोकायुक्त संस्था का काम है, उसका जो जांच करना, फिर कार्रवाई तो अदालत का काम है।
जी। तो वो जांच भी वहां शुरू नहीं हो पाई है, वो भी एक चीज़ थी। खैर फिलहाल इस वक्त हमारे साथ जाटव जी भी साथ में जुड़े हुए हैं। जाटव जी, जिस दिन ये मामला हुआ था, बंगारू लक्ष्मण वाला मामला सामने आया था, उसके अगले ही दिन लालकृष्ण आडवाणी जी को देखा गया था जो बंगारू लक्ष्मण जी के कंधे पर हाथ डाले हुए थे। एक सवाल ये था। अगले दिन थोड़े दिनों बाद जब इलेक्शन हुआ था तो इनकी पत्नी को जालोर से टिकट दिया गया था। एक तरफ पार्टी साफ छवि की बात करती है, दूसरी तरफ जो प्रकाश में मामला आ चुका है जहां दोष अभी लगे हुए हैं उनका साथ भी देते हुए पार्टी नजर आई।
ऐसा है, देखो जैसे उनकी पत्नी को टिकट दिया गया तो उनकी पत्नी उसमें विक्ट नहीं है, उसको उनके ऊपर किसी तरीके का कोई चार्ज नहीं है। और उसके बाद उन्होंने वो सांसद रही, अच्छा अपना क्षेत्र में उन्होंने काम भी किया, राजस्थान से वो सांसद रही थी। तो इसके लिए पूरा परिवार दोषी हो जाएगा या वो उसको पूरी तरीके से निगलेक्ट कर दिया जाएगा। देखो कोर्ट ने जो सज़ा देनी है जिस व्यक्ति को देनी है, भारतीय जनता पार्टी ने क्या बंगारू जी को टिकट दिया था? नहीं दिया ना। अब उनकी पत्नी को यदि टिकट दिया गया,
नहीं तो मतलब ये है कि परिवार का अगर कोई व्यक्ति अगर इतने बड़े मामले में सामने आता है तो क्या छवि के ऊपर फर्क नहीं पड़ेगा इससे?
<laughs> आप एक बात बताएँ, जिसमें बोफोर्स कांड में राजीव जी इन्वॉल्व थे, क्या उनके परिवार के बच्चों को, उनकी पत्नी को टिकट नहीं दिया गया? आपको मालूम है कि बोफोर्स कांड में से राजीव जी का नाम सिर्फ उनकी मृत्यु के कारण से निकाल दिया गया, अदरवाइज वो भी उसमें अभी तक जो है वो इन्वॉल्व रहते। तो ऐसा नहीं है कि जो है ना अगर किसी का इन्वॉल्वमेंट है तो परिवार के किसी सारे सदस्य दोषी हो जाते हैं। जाहिर सी बात है कि जिसका कोई दोष नहीं है वो, वो, वो चुनाव लड़ेगा, क्या दिक्कत है उसमें?
आनंद जी, आप कितना जायज मानते हैं?
देखिए, बात यह है कि उसमें बंगारू लक्ष्मण अकेले दोषी नहीं है। ऐसा जब जैन हवाला कांड हुआ था उस समय भी यही हुआ था। उस समय राजेश पायलट ने कहा कि हाँ मैंने किया है, राजेश पायलट की पत्नी रमा पायलट को टिकट दे दिया। और भी तीन चार ऐसे नेता थे जिनकी पत्नियों को टिकट, जैसे कल्पनाथ राय की पत्नी सुधा राय को टिकट दे दिया। तो ये सब सब नेता, देखिए सब दलों का यही चरित्र है, क्योंकि वो वोट बैंक अपना नहीं खोना चाहते। उन्हें ये डर लगता है कि हमारी ये सीट तो मारी जाएगी, इसलिए तुम तुम चलो ये भ्रष्ट हैं, इनकी पत्नी को दे दो।
जी।
अच्छा भाई वो भ्रष्ट हैं तो उन्होंने भ्रष्टाचार का पैसा कहाँ लगाया? उस पत्नी ने उससे खरीदारी नहीं करी क्या? लेकिन सवाल ये है कि ये हम लोगों की देख के मक्खी जिंदा निगलने की आदत पड़ी हुई है हिंदुस्तानियों की, और हम निगल रहे हैं, इसलिए नेता कर रहे हैं।
बिल्कुल।
इस देश के लोग चूंकि अपने को नेता समझते ही नहीं, वो आज तक अपने को प्रजा समझते हैं। अब अनेक बार लोग कहते हैं कि भाई नेताओं की तरह बात करते हैं, तो हम ये कहते हैं भाई आप नेता क्यों नहीं है, ये तो लोकतंत्र है, यहाँ तो सब नेता हैं।
बिल्कुल।
जब सब नेता हो जाएंगे तब ये इन नेताओं का भ्रष्टाचार अपने आप खत्म हो जाएगा।
सामंतशाही का बुखार, जी। बिल्कुल, सामंतशाही जो है वो अभी तक खत्म नहीं है दिमागों से।
लालू जी लालू जी जो हैं अपनी पत्नी को मुख्यमंत्री बना करके आए जिस वक्त वो चारा घोटाले में इन्वॉल्व हुए, और उसके बाद उन्होंने जुगाड़ तुगाड़ लगा करके सरकार के साथ में पैक्ट बना लिया। अभी तक वो मामला आप देख रहे हैं, पूरे देश देख रहा है कि उस मामले को कोई छू नहीं रहा, छेड़ नहीं रहा। तो जिसको भ्रष्टाचार करना है, कांग्रेस की गाड़ी में धक्का लगाना शुरू कर दो, आराम से उसको समर्थन मिल जाता है, सहयोग मिल जाता है। सीबीआई उसकी तरफ बिल्कुल देखती नहीं है। आज जिस तरीके से दुरुपयोग हो रहा है सीबीआई का, नहीं तो मायावती, मुलायम सिंह यादव, लालू प्रसाद यादव, तमाम ऐसे लोग जो इन्वॉल्व हैं, जिनको चार्जशीट इशू हो रखी है, इनके हालत किसी भी सूरत में बचने लायक नहीं है। आज ये लोग सिर्फ उस पार्टी की गाड़ी में धक्का लगा रहे हैं, इस कारण से ये बचे हुए हैं। सीबीआई का पूरी तरीके से दुरुपयोग है और आज मैं समझता हूँ कि ये दुरुपयोग बंद होना चाहिए और जो लोग गलत कर रहे हैं उनके खिलाफ जो है सख्त से सख्त कानून बने, सख्त से सख्त उनको सजा हो।
बिल्कुल सख्त से सख्त कानून बनना चाहिए। और जाटव जी आप यहाँ पर आए, बहुत बहुत शुक्रिया। और अनंत जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा का आप हिस्सा बने। लेकिन सवाल ये उठता है फिलहाल बंगारू लक्ष्मण के ऊपर क्या फैसला आता है वो तो निगाहें हैं, लेकिन आम जनता के ऊपर सबसे बड़ी चीज़ ये है कि उसको सोचना होगा कि लोकतंत्र का मतलब क्या होता है और लोकतंत्र में वो किस तरह से अपने अपना पार्टिसिपेट करती है। क्या वही लोग जो उसको से सच्चाई के नाम पर, ईमानदारी के नाम पर वोट लेते हैं, वो वाकई उसके लायक भी हैं या नहीं? ये एक बहुत बड़ा सवाल जो है वो आम जनता को सोचना यहाँ बहुत ज़रूरी हो गया। पूरी बात में आज फिलहाल इतना ही, दीजिए इजाज़त, देखते रहें GNN News.